Hello and welcome. इस वीडियो में आप सीखेंगे idioms related to chicken, यानी ऐसी इडियम जिसमें Chicken शब्द आता है। तो यहाँ पे मैंने दो इडियम्स लिए हैं और एक प्रोवर्ब लिया है। वेल, तो सबसे पहले है Chicken. इसका मतलब होता है कावर्ड यानी कायर। तो जब आप किसी को कहते हो you are a chicken means तुम कायर हो। Don't be a chicken means कायर मत बनो। सेकंड है chicken out. Chicken out का मतलब डर जाना, यानी आप कुछ काम करने जा रहे हो लेकिन आप डर जाते हो और फिर डिसाइड करते हो कि नहीं मैं ये काम नहीं करूँगा, तो यानी आपने Chicken out कर दिया है। You have chickened out. To decide not to do something because you are too afraid. तो यहाँ पे एग्जाम्पल्स देखो, he was going to go bungee jumping but he chickened out. Bungee jumping एक ऐसा आपने देखा होगा एडवेंचर स्पोर्ट होता है, यहाँ से लोग जंप करते हैं और बहुत बड़ी हाइट से जंप करते हैं यहाँ पे, और पैरों में रस्सी बांध के इस तरह से आपने देखा होगा, ये बंजी जंपिंग है। तो वह बंजी जंपिंग जा रहा था लेकिन ही चिकन्ड आउट, ओके, फिर उसने नहीं किया। सेकंड है Amit chickened out at the last minute. Amit ने लास्ट मिनट पे Chicken out कर लिया, मीन्स लास्ट मोमेंट पे उसने डिसाइड किया कि नहीं भैया ये बहुत खतरनाक है, मैं ये काम नहीं करूँगा, तो ही chickened out at the last minute. Clear? Next हमारे पास है, ये एक प्रोवर्ब है यानी लोकोक्ति है, don't count your chickens before they hatch. देखो हैचिंग होता है अंडों से मुर्गियों का बाहर आना। तो ऐसा नहीं कि आपके पास दस अंडे हैं और आप ये सोचकर बैठे हो कि ये दस अंडे हैं और इनसे दस मुर्गियां बाहर निकलेंगी, मेरे पास दस मुर्गियां हो जाएंगी, और फिर आप इस तरह से कुछ प्लान करो। ऐसा नहीं करना चाहिए, क्योंकि क्या पता इनमें से कोई अंडे टूट जाएं। Don't plan on a successful outcome too soon. बहुत जल्दी ही हमें प्लान नहीं करना चाहिए कि ये जो चीज़ है ये सक्सेसफुल होगी और फिर हम ये करेंगे, नहीं। He has already started to plan what he is gonna do after winning the elections, यानी इलेक्शन जीतने के बाद वो क्या क्या करेगा उसने पहले से ही प्लान कर लिया है। But he should not count the chickens before they hatch. But उसको चिकन्स नहीं काउंट करनी चाहिए हैच होने से पहले। आप समझ रहे हैं इसका मतलब कि वो पहले से ही उसने प्लान कर लिया कि मैं ये जीतूंगा तो मैं ये करूँगा वो करूँगा। अभी उसका फोकस होना चाहिए कि बस अभी हम जीत जाएं, बात की बात में देखेंगे। तो ये है यहाँ पर। I hope आपको समझ आ गया होगा। इसी के साथ ही वीडियो समाप्त होता है। चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को आप अपने फ्रेंड्स के साथ में ज़रूर शेयर करें। Thanks for watching.